हेलो फ्रेंड्स, मैं नीरज कुमार मौर्य आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल easy math पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों हम पढ़ेंगे आज ghatank avam karani. देखिए दोस्तों, घातांक क्या होता है और करणी क्या होता है, आज हम इसके बारे में बहुत ही डिटेल से पढ़ेंगे। देखिए दोस्तों, घातांक हमारा, घातांक को हम क्या बोलते हैं, घात भी बोलते हैं। और घात होता क्या है, किसी भी संख्या का घात होता क्या है, किसी भी संख्या का उसी संख्या में जितनी बार गुणा की जाती है, जितनी बार गुणा की जाती है वह संख्या उसकी घात कहलाती है। देखिए दोस्तों, घात और घातांक जो हमारा होता है ये दोनों क्या है, एक ही चीज है, एक ही चीज के ये दो अलग अलग नाम है। इसमें क्या कह रहा है कि जो हमारा Indices है एंड जो हमारा स्कर्ड है, यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो हमारा surds and Indices है यानी कि ghatank avam karani. तो घातांक होता क्या है, कह रहा है किसी भी संख्या का उसी संख्या में जितनी बार गुणा किया जाए वही संख्या उस पद की क्या कहलाती है, घात कहलाती है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे अगर हमने x का x में चार बार गुणा किया, ध्यान से देखिए दोस्तों, कहना कि x का हमने क्या किया, x का आपस में हमने चार बार गुणा किया, x का उसी संख्या, यानी क्या लिखे हैं कि किसी संख्या का उसी संख्या में हमारा संख्या x है और उसी संख्या x में हमने क्या किया, जितनी बार गुणा करेंगे, जितनी बार गुणा की जाती है वह उसकी घात कहलाती है। तो यहाँ पर हमारे पास देख रहे हैं कि जो संख्या है, संख्या क्या है दोस्तों, x है, और हम कितनी बार गुणा कर रहे हैं, एक दो तीन चार, चार बार आपस में गुणा किया गया है, तो इसकी जो घात हमारा चार है यही हमारा इसका घात या घातांक कहलाता है। अब मान लीजिए इसी संख्या का अगर हमने दे दिया कि a का n बार गुणा कर दिए दोस्तों, कितनी बार, a का n बार गुणा, डैश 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 गुणे n। तो यहाँ पर कह रहा है कि a जो हमारा पद है यहाँ पर a का आपस में चार बार गुणा किया गया था इसलिए हमने घात चार लिखाया है। लेकिन यहाँ पर कहना है a की जो घात है हमारा n बार तक है तो हमारा n हो जाएगा क्या, घात बनेगा, क्योंकि यहाँ पर कितनी बार गुणा किया गया है ये हमारा n से प्रदर्शित हो रहा है। यहाँ पर चार बार गुणा किया गया है तो चार से प्रदर्शित किया गया है, लेकिन यहाँ पर यह a का n बार गुणा किया गया है तो हमारा जो घात बनेगा ये क्या बन गया, n बन गया। ये हमारा हो गया दोस्तों इसका घात या घातांक। अब देखिए करणी क्या होती है, चलिए करणी देखते हैं, करणी क्या होता है।
दोस्तों हमने ये देखा कि घातांक क्या होता है। चलिए अब देखते हैं करणी क्या होता है। करणी हमारा क्या है, सर्ड्स। करणी क्या होता है? देखिए दोस्तों, करणी का मतलब क्या होता है, किसी भी संख्या का, किसी भी संख्या का मूल ज्ञात करना, यही क्या कहलाता है, करणी। करणी का मतलब क्या होता है दोस्तों, किसी भी दी गई संख्या का हम मूल निकालते हैं तो वही उसका क्या कहलाता है, करणी कहलाता है। अब यहाँ पर मूल की बात किया जाए तो मूल हमारा जैसे दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, ये हो गया, यहाँ पर ये जो हमारा करणी के रूप से दर्शाया गया है, ध्यान से देखिए दोस्तों, हमने क्या लिखा है कि किसी भी संख्या का जो मूल ज्ञात करना होता है वही हमारा क्या कहलाता है, करणी क्या कहलाता है। लेकिन यहाँ पर ये हमारा क्या है, इसको यहाँ पर दो से दिखाया गया है, तो ये हमारा वर्गमूल, ये हो गया हमारा घन मूल, ये हो गया चतुर्थ मूल, ये क्या हो गया पंचमूल, और ये हमारा क्या हो गया nth मूल। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं दोस्तों कि स्क्वायर का हमारे पास दो बार है। ध्यान से देखिए, हमारा वर्ग क्या है, स्क्वायर, यानी कि जब दो बार लगता है, करणी है तो मूल हो गया, दो बार लगाया गया तो दो हो गया, यानी कि हमारा जैसे यक्स है तो यहाँ पर इसको हम क्या कर सकते हैं, करणी में एक्स लिख सकते हैं। या फिर दोस्तों मूल का मतलब क्या होता है कि घात के एक के बटा दो, एक के बटा दो, यानी कि मूल जो सा मूल रहेगा, वर्ग मूल है यहाँ पर दो है तो एक के बटे दो हो जाएगा। अगर यहाँ पर एक्स दिया है तो इसका मूल कितना हो जाएगा, एक्स के घाते तीन है तो एक के बटा तीन, यहाँ पर चार है और यहाँ पर यक्स दिया रहे तो कितना हो जाएगा, एक्स के बटे एक्स के घात एक बटा चार, पाँच दिया गया है एक्स के घात एक के बटे पाँच, एन है तो यक्स के घाते एक के बटे एन। इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों कि मूल का मतलब हमारा कि जो हमारा यहाँ पर करणी से प्रदर्शित किया जाता है यही इसका क्या कहलाता है, मूल कहलाता है। और मूल हमारा कितनी बार दिया गया है वो हमारा यहाँ पर करणी के पास में लिखा रहेगा, ये हमारा कौन सा मूल है, वर्ग मूल है, क्या है वो घन मूल है, चतुर्थ मूल है, पंच मूल है, षष्ठ मूल है, कौन सा मूल है, ये यहाँ पर लिखे गए नंबर से पता चलता है।
दो, दो रहेगा तो वर्गमूल होगा, अगर दो नहीं लिखा है फिर भी हमारा वर्गमूल होगा, क्योंकि यहाँ पर दो लिखे या ना लिखे ये वर्गमूल को प्रदर्शित करता है। अगर तीन लिखा गया तो घनमूल हो जाएगा, चार लिखा रहेगा तो चतुर्थ मूल होगा, पांच लिखा रहेगा तो पंचम मूल यानी पंचमूल होगा, और nth बार चला गया तो दोस्तों ये हमारा nth मूल हो गया। लेकिन अगर कहीं पर इस तरीके से दिया गया है यक्स के घाते एक के बटे सात, तो इसका ये मतलब है दोस्तों कि ये हमारा क्या है, सप्तमूल है। हम इसको ऐसे लिखें या चाहे हम इसको अंडर रूट सेवन करके लिखें, यानी कि हमारा क्या हो गया, सेवंथ मूल एक्स। तो ये हमारा क्या होगा, हम चाहे इसको इस रूप से लिखें चाहे इस रूप से, दोनों का मान क्या होता है समान, और यही हमारा क्या कहलाता है, करणी कहलाता है। करणी क्या होता है, किसी भी संख्या का मूल ज्ञात करना, किसी भी संख्या का मूल ज्ञात करना ही क्या कहलाता है दोस्तों, करणी कहलाता है। ठीक, चलिए अब हम करणी के बारे में कुछ फार्मूला लेके चल रहे हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, हम इसमें कुछ फार्मूला बता रहे हैं जो हमारा किस आधार पे हम सवाल को सॉल्व करते हैं। तो पहला है घातांकीय गुणनफल। क्या होता है घातांकीय गुणनफल, यानी कि घात में जो गुणनफल दिया गया होता है हम उसको कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए दोस्तों होता क्या है, जैसे इसमें हमें फार्मूला दिया रहेगा ए के घाते एम गुणे बी के घाते एन गुणे सी के घाते एन। तो यहाँ पर जो हमारा आधार, अब जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं दोस्तों ए के पावर एम दिया गया है, तो ये जो हमारा ऊपर लिखा गया है अक्षर के, ये हमारा घात या घातांक कहलाता है, लेकिन जो यहाँ पर नीचे ए लिखा गया है ये हमारा क्या कहलाता है, आधार। ये क्या हो गया, आधार हो गया, और ये क्या हो गया, घातांक हो गया। तो जब हम देखेंगे कि सबका घात हमारा क्या हो, यहाँ पर रहेगा दोस्तों ए के घाते एम, बी के घाते एम और सी के घाते एम। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सबका आधार अलग अलग है, ए हमारा अलग है, बी भी अलग है, सी भी अलग है। यानी कि हम देख रहे हैं घातांकी का गुणा, यानी घातांकी गुणनफल हम करते कैसे हैं। जब हम देख रहे हैं कि सबका आधार क्या है, अलग अलग है और घात क्या है, समान हो। जब आधार अलग अलग हो और घात समान हो तो हम क्या करेंगे, सबका यानी कि जो हमारा आधार अलग अलग दिया गया है सबका हम आपस में गुणा कर करके जो हमारा पद दिया गया है उसको हम क्या करेंगे, घात को एक बार लिख लेंगे। ध्यान से देखिए दोस्तों होता क्या है, कह कि जब हमारा क्या हो, आधार अलग अलग दिया हो और घात एक हो, तो हम क्या करेंगे, घात को एक बार लिखेंगे और आधार का सब आपस में गुणा करके उसके घात हम हम लगा देंगे। जैसे और यहाँ पर देखिए क्या हो, अभी तक तो हमने देखा कि जब आधार अलग अलग हो और घात क्या हो, समान हो, लेकिन जब हमारा आधार समान हो जाए और घात अलग अलग हो जाए, यहाँ पर हम देख रहे हैं, मान लीजिए इसको हमने पी कर दिया, ओ से जीरो लग रहा है तो पी हो गया। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सब में आधार क्या है, समान है, ए यहाँ भी है, ए यहाँ भी है, ए यहाँ पर भी है, लेकिन इन सब का जो घात है हमारा अलग अलग दिखाया गया है। तो सबका क्या करेंगे, जब बेस हमारा समान रहेगा, ध्यान से देखिए दोस्तों, जब हमारा बेस सबका बराबर रहेगा, आधार बराबर रहेगा, तो उसको हम एक बार लिखेंगे और सभी घात को हम आपस में क्या करेंगे, गुणा है तो गुणा में घात जुट जाता है तो हम इस सबको क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो क्या हो जाएगा, m plus n plus p, और यही हमारा क्या होगा, इसका फार्मूला बन जाएगा। चलिए देखिए होता क्या है, एग्जाम्पल पे देखिए, एग्जाम्पल एग्जाम्पल क्या है, जैसे यहाँ पर हमको दो के घाते तीन गुणे चार के घाते तीन गुणे पाँच के घाते तीन दिया गया है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं दोस्तों कि सब में, यानी कि जो हमको एग्जाम्पल दिया गया है इसमें हम देख रहे हैं कि हमारा जो घात है, घात सब में बराबर है, तीन यहाँ भी है, तीन यहाँ भी है, तीन यहाँ भी है, लेकिन हम अगर इसका बेस देखेंगे तो आधार देख रहे हैं, दो यहाँ पर है, चार यहाँ पर है, पाँच यहाँ पर है, आधार अलग दिया गया है लेकिन घात क्या है, समान है। और हमने बताया जब अभी कि अगर घात अलग रहे, सॉरी आधार अलग अलग हो और घात समान हो तो हम क्या करते हैं, सभी आधार का आपस में गुणा कर लेते हैं और जो घात दिया गया है उसको एक बार लिख लेते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा कि तो दो चौके आठ, आठ पंचे चालीस, चालीस के घाते तीन, यही हमारा क्या बनेगा दोस्तों, आंसर बन जाएगा। करना क्या है, जब आधार अलग अलग हो और घात समान हो तो सभी आधार का आपस में गुणा करके जो घात दिया गया है उसको लगा देंगे, हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन दूसरा एग्जाम्पल क्या बन जाएगा दोस्तों, ध्यान से देखिए, कह रहा है कि अगर हमारा क्या हो, सबका आधार समान हो और घात अलग अलग हो। ध्यान से देखिए दोस्तों क्या कहा गया है कि सबका आधार समान है, दो यहाँ पर है, दो यहाँ पर, दो यहाँ पर, लेकिन हम देख रहे हैं कि जो घात हमारा है तीन, चार, तीन और छह, सब में घात अलग अलग है। आधार सब क्या है, एक बराबर है, आधार समान है लेकिन घात अलग अलग है। तो इस सिचुएशन में, इस स्थिति में हम क्या करेंगे कि जो हमारा आधार दिया गया हम आधार को एक बार लिखेंगे और जितना भी घात दिया गया है सभी घात को हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो चार प्लस तीन प्लस सात, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार तीन छः, सॉरी यहाँ पर छः दिया गया है तो छः लिखेंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे कि दो के घाते चार तीन सात, सात छः तेरह, और यही हमारा क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा कि दो के घाते तेरह, यही हमारा क्या बनेगा दोस्तों, आंसर बनेगा। और ये कब होगा, जब हमारा घातांकिक गुणनफल रहेगा, और जब घातांकिक गुणनफल में घात की संख्या समान और आधार की संख्या अलग-अलग दिया गया हो, या फिर आधार की संख्या समान और घात की संख्या अलग-अलग दिया गया हो, तो हम बस इसी दोनों ट्रिक के माध्यम से या फार्मूला के माध्यम से सवाल को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अभी तक तो हमने देखा घातांकिक गुणनफल क्या होता है, अब हम देखेंगे दोस्तों घातांकिक भाग क्या होता है।
देखिए दूसरा क्या होता है दोस्तों, घातांकी भाग। घातांकी भाग हमारा क्या होता है, चलिए देखते हैं। देखिए घातांकी भाग हमने दोस्तों बताया कि घातांकी, यहाँ से जैसे नाम से पता चल रहा है भाग, भाग का मतलब ये घात वाला भाग होगा। तो घातांकी भाग ए के घाते यम के पावर बी के घाते एन। हम जानते हैं कि गुणा का जस्ट अपोजिट हमारा भाग होता है दोस्तों। अभी हमने क्या देखा कि गुणा में जब घात जुट रहा था, अभी हमने क्या किया था, ए के घाते यम गुणे ए के घाते एन किया था, तो ए के घाते यम प्लस एन हो रहा था, नहीं हो रहा था। यहाँ पर हम गुणा कर रहे हैं, ध्यान से देखिए गुणा कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, घात दोनों का आपस में जुट जा रहा है। तो हम क्या जानते हैं, गुणा का जस्ट उल्टा होता है, अपोजिट होता है दोस्तों। क्या होता है, अपोजिट होता है क्या, भाग। गुणा का जस्ट उल्टा होता है भाग। तो हमने देखा कि गुणा में अगर घात जुट रहा है तो जोड़ने का जस्ट अपोजिट क्या होता है, माइनस होता है, घटाना है। तो भाग में घात क्या होगी, घट जाएगी। अर्थात यहाँ पर ए और बी दिया गया है तो क्या हो जाएगा, सॉरी दोस्तों यहाँ पर भी ए रहेगा, ठीक। तो अगर यहाँ पर ए है और दोनों हमारा आधार समान है तो ए के घात m minus N हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने क्या किया कि जब हमारा आधार समान हो, ध्यान से देखिए दोस्तों क्या करना है, जब हमारा आधार समान हो, जब आधार समान हो तो हम क्या करेंगे, गुणा में घात जोड़ रहे थे और भाग में क्या होगा, घात हमारा घट जाएगा दोस्तों। लेकिन अगर यही चीज हमारा आधार समान न हो, इस तरीके के सवाल यहाँ पर हम देख रहे हैं कि घात हमारा समान हो गया लेकिन आधार समान नहीं है, तो हम कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे हम जानते हैं दोस्तों घात का मतलब क्या होता है, बटे में, सॉरी भाग का मतलब क्या होता है कि बटे। जैसे हमने क्या किया कि 10 के भागे 2, मतलब हमें 10 में हम क्या करेंगे, 2 से भाग देंगे तभी ना 5 आएगा। अब यहाँ पर भाग का मतलब ए के घाते यम भागे बी के घाते यम। अब यहाँ पर दोनों का आधार हमारा, दोनों का जो बेस है, सॉरी दोनों का जो घात है हमारा, ये क्या है, बराबर है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ए बटा बी के घाते यम, ये हमारा ट्रिक लगेगा। बस इसी दो ट्रिक के माध्यम से दोस्तों हम पूरे सवाल को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए, जैसे एग्जाम्पल में करना क्या है दोस्तों कि हम क्या करेंगे, एग्जाम्पल एग्जाम्पल हमारा क्या हो गया कि जैसे यहाँ पर x के घाते चौदह भागे x के घाते सोलह। यहाँ पर एग्जाम्पल क्या दर्शाया गया दोस्तों, ध्यान से देखिए, x के घाते चौदह भागे x के घाते सोलह। तो यहाँ पर हम दोनों में देख रहे हैं कि आधार तो हमारा समान है, लेकिन दोनों में जो घात है ये क्या है, अलग अलग है। जब दोनों में घात अलग अलग है और आधार क्या है, समान है, तो इसमें हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, जब दोनों का भी हम ने बताया कि जब आधार समान समान होगा तो घात घटेगा, तो x के घाते चौदह माइनस सोलह। अब क्या हो जाएगा दोस्तों, x के घाते सोलह में से चौदह घटेगा दो आएगा, और सोलह ज्यादा है तो माइनस का चिन्ह है तो x के घाते माइनस दो हो गया। या फिर हम कर सकते हैं जैसे x के घाते पांच भागे x के घाते तीन। अब यहाँ पर आप क्या करेंगे, दोनों का आधार समान है, एक बार लिखा जाएगा और घात क्या होगा दोस्तों, घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, x के घाते पांच में से तीन घटा दो, प्लस है प्लस नहीं लिखेंगे, हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। लेकिन अभी जैसे दोस्तों अगर हमको यहाँ पर दिया गया हो कि x के घाते पांच भागे y के घाते पांच, अभी तक हमने इसमें देखा कि इन दोनों एग्जाम्पल में दोस्तों कि हमारा जो बेस था, आधार था, वो हमारा समान था और घात जो इसकी थी ये डिफरेंट थी, दोनों का अलग-अलग घात था। लेकिन इसमें हम क्या देख रहे हैं कि जो हमारा घात है ये समान है और जो इसका बेस है ये दोनों अलग-अलग है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि हम क्या, हमने अभी बताया था दोस्तों, x के बटे y दोनों पद को लिखेंगे और जो घात दिया गया है ब्रैकेट लगा करके ऊपर लगा देंगे, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और यही हमारा क्या हो गया दोस्तों, आंसर हो गया। ठीक, चलिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। हमने ये देखा कि घातांकी भाग, घातांकी भाग हो गया। चलिए अब हम देखेंगे दोस्तों घात की घात। अगर जैसे किसी एग्जाम्पल में या कभी कभी प्रश्न में पूछता है कि इस घात के ऊपर घात लगाया रहता है तो उसको हम कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ध्यान से देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पर क्या दिया हो, घात की घात, घात की घात, और घात का घात होता क्या है दोस्तों, जैसे कभी कभी सवाल में दिया जाता है ए के घाते एम के घाते एन के घाते पी। अगर घात के ऊपर घात कंटिन्यू दिया गया है तो उसका हम क्या करेंगे, जैसे हमको एग्जाम पे दिया रहता है दो के घाते तीन के घाते पाँच के घाते छः, तो इस प्रकार के घात को हम कैसे सॉल्व करेंगे। अब क्या करेंगे दोस्तों, हमारा जो बेस दिया गया उसको लिख लीजिए और जितना भी घात दिया गया है सबका आपस में गुणा कर दीजिए। तो क्या होगा, यम के गुणे यम के गुणे यही हमारा क्या बनेगा, आंसर बनेगा। तो इसी तरीके से हम इसमें भी करेंगे दोस्तों, क्या हो जाएगा दो, और घात के ऊपर का जितना है सबका गुणा, तीन का पाँच में गुणा पंद्रह, पंद्रह का छः में गुणा नब्बे, तो तीन पंच पंद्रह, पंद्रह छक्के नब्बे, दो के घात नब्बे, और यही इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। ये हमारा है दोस्तों घात की घात, क्या है, घात के ऊपर घात को हम कैसे लगाते हैं, ये हमारा है दोस्तों। आज बस इतना ही, आगे की वीडियो, आगे का जो बचा हुआ है घात का उसको कल के वीडियो में रहेगा दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर और कमेंट करें दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। Thank you दोस्तों, जय हिंद।